किसान भाईयो आज जो मैं आपको टैक्टर दिखाने जारू हूँ वो 10-20 साल पुराना टैक्टर नहीं है ये टैक्टर 70 साल पुराना है जी हाँ ये 1954 मोडल का मैसी फर्गूसन टैफे 20 है अभी आप देखेंगे इस टैक्टर पे जो इसकी स्टैंप लगी हुई है ये रही इ नेडिन इंग्लैन्ड लिखा है इस टैंप के उपर सबसे उपर और एक स्टैंप और है कि इस k Financial order जो इसके डिलर की less टैंप ए जो दिली से स्टैंप को ओल मिलनी रहते और वो रिम गल गए थे तो इसलिए ये पीछे के रिम टायर चेंज किये गए थे आप देख रहे होंगे कि 70 साल पहले कैसे टेक्टर आते थे हमारे देश में ये टेक्टर चार सिलेंडर इंजन में आता था और ये 20 होस पावर का टेक्टर है 20 HP का आपको इसका ट जियाधतर जो समान है वो औरजिगनल लगा हुआ है जय इसका उपर का एयर फंप है वह भी उरिजनल हैं इंजन टाक्टर मों ओर डेडियर वह सब टाक्ट्र मीवेसे अर्यीजनल है और यह टाक्टर आज भी स्टार्ट है बस अभी से टाक्टर में बैटरी नहीं है वरना मैं आपको अभी इस tector को start करके भी दिखाता ये इस tector का ऐसा engine है किष ट आपके engine होते थे पहले के जमाने में ये इसका silencer जा रहा है ऐसे नीचे को पहले silencer उपर नहीं होते थे ऐसे नीचे को जाके और पीछे दुहा निकलता था यह इसका ब्रेक है जहां पर भी आपने पैर देखा होगा यह दोनों साइड एक एक ब्रेक होते थे और एक ब्रेक इसका जो हमारे आज के टेक्टर में होते हैं वहाँ भी है इस टेक्टर में आपको चार फोरवर्ड एक रिवर्स गेर मिलता है यह पीछे इसका हिच जोडने का कुछ इस तरीके का है यहाँ इसमें एक शोकर दिया गया है पता नहीं इस शोकर का क्या काम है पर कुछ शोकर जैसे ही देखने में लग रहा है यहाँ पे इसका ट्रोली या चोपई ये बुग्गी का हिच जुड़ता है आप देखरोगी यह भी बिल्कुल अलग तरीके का है यह इसकी लिफ्ट्स हो गई टैक्टर की यह विंटेश टैक्टर है हमारे छेतर में इतना पुराना टैक्टर नहीं है किसी के पास मुझे तो लगता है अब देश में भी इतने पुराने टैक्टर गिने चुने दस-पांच ही होंगे चार सिलेंडर इंजन में आता था तब भी यह टैक्टर और शायद यह पहला डीजल टैक्टर था तब यह आना शुरू हुआ था टैक्टर एकदम ओरिजनल है सफाई से रख रखाया बनना सतर साल में तो अच्छे-चीज खराब हो जाती है आज भी टैक्टर पर सब चीज़े ओरिजनल हैं आप देख रहे होंगे सीट भी इसकी बनवार रखी है एक बार और मैं आपको इसका सैलेंसर दिखा देता हूँ यहां से इसका सैलेंसर शुरू ओपता है और ऐसे नीचे को जाकर और पीछे इसका दूहे का आउट है देखो यह रहा यहां पर लिफ्ट के पास और यहें पे इसकी बैटरी रखी जाती है जो खाली जो आप बॉक्स देख रहे हैं हहीँ पे इस ट्रीक्टटर की बैटरी होती है यह यहां पर इसका यह दोनों ब्रेक है आप देख रहे होगे इसको भी दबा के यह भी काम कर रहा है यह इस टैक्टर की lift यूज करने वाला लीवर है यह भी काम कर रहा है आज भी बस यह इस टैक्टर में जो है टायर चेंज है वन्ना पहले जो है टायर जैसे आगे की टायर पतले से छोटे से हैं पीछे के टायर भी ऐसे ही आते थे तो किसान भाईयो आज की वीडियो में मुझे आपको यही टैक्टर दिखानता अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना शेयर करना और चैनल को सस्क्राइब करें सस्क्राइब करना एक दम फ्री है वीडियो एंट तक देखने के लिए धन्यवाद